मैंने दोस्तों, असलाम अलेकूं, काजी राशद आपकी खित्मत में हाजर है आज एक और वीडियो लेके आया हूँ, जो प्रेपोजिशन्स पे है तो कुछ प्रेपोजिशन्स पुट करनी है हमें तो पहला जो सेंटेंस है वो मैं पढ़ रहा हूँ वो सेंटेंस नंबर सिक्स्टीन है I have great confidence in my performance तो यहाँ confidence के साथ इन लगेगा और उसके बाद दूसरा सेंटेंस है जो 17 नंबर पे है यह 16 नंबर इसी लिए लिखा है मैंने कि इससे पहले मैंने 15 नंबर तक वीडियो अपलोड किये है तो यह उसकी यह थर्ड वीडियो है जो मैं अपलोड करने जा रहा हूँ तो इसका जो पहला सेंटेंस है वो 16 थे और दूसरा सेंटेंस है वो 17 सेंटेंस नंबर 17 वी शुट कंफर्म तु दा रूल्स तो यहाँ तु लगेगा और उसके बाद we should comply with the rules तो यहाँ with लगेगा अगर हम abide इस्तेमाल करते हैं क्योंकि abide भी इस्तेमाल होता है तो abide के साथ by लगाएंगे जैसे के I should abide by the rules the people should abide by the country's rules तो इस तरह से abide by भी इस्तेमाल होता है उसके बाद सेंटेंस नंबर 19 they congratulate me on my success they congratulate me on my success और उसके बाद भोगा sentence नंबर 20 I year consists of 365 days तो यहाँ आफ लगेगा और उसके बाद sentence नंबर 21 the patient is being cured off cure अपने साथ आफ लेगा तो हम इधर हम आफ लिखेंगे और उसके बाद it depends upon और on यह depends upon भी लेता है और on भी लेता है तो आप you can use on और upon with depend और उसके बाद the Muslims of the subcontinent were deprived तो deprived अपने साथ क्या लेगा वो भी off लेगा और उसके बाद many people around the globe have died of COVID-19 अगर किसी भी बंदे की मोद disease की वज़ा से होती है तो हम उस disease का नाम लेके बता सकते हैं he died of malaria they died of cholera तो इस तरह के जो diseases हैं हम उनके साथ off लगाएंगे और उसके बाद her pen is different from mine और उसके इलावा हम इस तरह से भी इस्तेमाल कर सकते हैं her pen is different than that of mine यह हम इस तरह से कुछ sentences जो मुखलिफ exams में आ चुके हैं खासकर के CSS में आ चुके हैं correction के हवाले से the climate of मुलतान is hotter than that of Islamabad तो than that of इस्तमाल होता है और sentence number 26 the teacher is disappointed with by या about या in यह सारे propositions इस्तमाल हो सकते हैं the teacher is disappointed with या by या about या in student's performance लेकिन यह जो तीन है with by और about यह कुछ ज्यादा इस्तमाल होते हैं उसके बाद we divided our length into ten parts यहां into लगेगा into ten parts तो दोस्तों यह थी कुछ prepositions जो मैंने आपकी खिदमत में पैश की हैं तो इंशाला next video में कुछ और prepositions लेके आऊंगा जो आपकी खिदमत में पैश करूँगा तो आज के लिए बस इतना ही मिल दें next video में तब तब के लिए इजाज़